अस्सलामुअलैकुम everyone, welcome to Punjab Technical and Science Academy. उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। Basic Civil Engineering Surveying के short questions chapter number five contouring chapter का नाम है और कंटूर और कंटूरिंग की तारीफ़ करें। हम चैप्टर जो है वो स्टार्ट करने लगे हैं। पहला क्वेश्चन है, कंटूर ऐसे लाइन को कहा जाता है, ऐसी लाइन जिसके हर नुक्ता का रिड्यूस लेवल यकसा हो, ज़मीन की सतह पर यकसा रिड्यूस लेवल वाले नकात को मिलाकर कंटूर लाइन हासिल की जाती है। कंटूर वाला नक्शा तैयार करने के लिए किए गए सर्वे को कंटूरिंग कहा जाता है। ठीक है जी, ये मतलब बेसिकली सर्कुलर और राउंड शेप में हम कंटूर जैसे आप अभी तो एक्सप्लेन करना मुश्किल है, इसके लिए हम बेसिकली सॉफ्टवेयर जो यूज़ कर रहे हैं इंजीनियरिंग में वो है आपका ऑटोकैड सिविल थ्री डी का। ठीक है, उसमें भी हम कंटूर बना सकते हैं। इससे पहले ये यूज़ होता था ईगल पॉइंट। ठीक है, अच्छा बहरहाल क्वेश्चन नंबर टू है, कंटूर मैप तैयार करने का मकसद बयान करें। हम क्यों तैयार करते हैं? ज़मीन की सतह के सेक्शन की ड्राइंग बनाने के लिए, सड़क की मुनासिब रास्ते को की यानी कि रास्ते की निशानदेही करने के लिए, दो नकात का तयन करने के लिए। ठीक है, ये कर लेना आपने। कंटूर मैप की तारीफ़ करें। किसी इलाका के नक्शा पर कंटूर लाइनें लगाने के बाद हासिल होने वाला नक्शा कंटूर मैप कहलाता है। ठीक है, कंटूर लाइन क्या है, ये इंपॉर्टेंट सवाल है। ऐसी लाइन जिसके हर नुक्ता का रिड्यूस लेवल यकसा हो कंटूर लाइन कहलाती है। कंटूर इंटरवल क्या है, ये भी इंपॉर्टेंट है। वक्फे होते हैं बेसिकली इंटरवल्स, दो यके बाद दीगरे कंटूर लाइनों के दरमियान अमूदी फासले को कंटूर इंटरवल्स कहा जाता है। ठीक है, कंटूर लाइनों के नाम क्या क्या हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है। प्रिंसिपल कंटूर है आपका, एक्सिलरी कंटूर और लोकल कंटूर। अगला सवाल आता है, कंटूर की उफ़की मसावात की तारीफ करें। दो यके बाद दीगरे कंटूर लाइनों के दरमियान उफ़की फासले को उफ़की मसावात यानी हॉरिजॉन्टल इक्विवेलेंट कहा जाता है। कंटूर लाइन, कंटूर इंटरवल और उफ़की मसावात में फ़र्क जो है वो लिखना है। दो यके बाद दीगरे यानी एक कंटूर के बाद एक और कंटूर लाइन दूसरी कंटूर लाइन के दरमियान अमूदी फासला को कंटूर इंटरवल जो पहले पढ़ चुके हैं, और दो मुसलसल कंटूर्स के दरमियान उफ़की फासले उफ़की मसावात कहलाते हैं। उफ़की फासलों से पहले यहाँ पर अमूदी फासला कंटूर इंटरवल कहलाता है और जबकि उफ़की फासला जो है वो उफ़की मसावात कहलाता है। दो कंटूर लाइनों के दरमियान में अमूदी फासले को आप कहेंगे कंटूर इंटरवल और उफ़की फासले को कहेंगे आपका उफ़की मसावात। ठीक है, कंटूर की चार खसूसियात लिखनी है। कंटूर की चार खसूसियात में एक तो गहरी ढहलवान की सूरत में कंटूर लाइनें करीब करीब होती हैं, जबकि हमवार गहरी यानी कि डीप जो होती है आपकी डेप्थ, और जबकि हमवार ज़मीन की सूरत में कंटूर के दरमियान फासले फासला ज़्यादा होता है, क्योंकि जहाँ पर एक जैसा लेवल आपको मिलता रहेगा वहाँ पर लाइन नहीं होगी, अब काफ़ी फासले पर जाकर आएगी। और जहाँ पर आपको ज़्यादा गहराइयाँ मिल रही हैं हर वक्फे वक्फे पर, हर समझ लें एक एक मीटर पे या पाँच पाँच मीटर के फासले पर गहराई चेंज होती जा रही है। मिसाल दे रहा हूँ, एक फुट के फासले पर कह दें तो एक एक फुट के फासले पर आप जो है वो उसकी कंटूर लाइन बनाते हैं। यकसा ढहलवान की सूरत में कंटूर लाइनें यकसा फासले पर वाज़ेह होती हैं, ठीक है। हमवार ज़मीन की सूरत में कंटूर लाइनें सीधी भी होती हैं और यकसा फासलों पर भी होती हैं। कंटूर लाइनें वैली लाइन और रिज लाइन को अमूदन किता करती हैं और उसके बाद है कंटूर लाइन दो या दो से ज़्यादा शाखों में तकसीम नहीं हो सकती। अच्छा, यहाँ पर अब ये वाला सवाल जो है ना, एक वैली और रिज, ये क्या है? कंटूर की वैली और रिज की तारीफ। वैली ज़मीन की सतह पर गहराई को ज़ाहिर करती है, जैसा कि नदी या झील वगैरह का रास्ता। इसके मुकाबले में रिज ज़मीन की सतह पर ऊंचाई को ज़ाहिर करती है। जो गहराई को ज़ाहिर करेगी वो वैली है और रिज क्या करेगी, ऊंचाई को ज़ाहिर करेगी, यानी उतार चढ़ाव होता है ना। नक्शा पर वैली और रिज की रिज जो है इनकी कंटूर लाइनों को कोसों यानी लूप्स की शक्ल में ज़ाहिर किया जाता है, यानी ऐसे लूप्स बनते हैं, ठीक है। उसके बाद आगे आ जाता है कंटूरिंग के तरीकों के नाम, बाकी आप रीड कर लीजिएगा। किसी इलाका का कंटूर नक्शा तैयार करने के लिए जो सर्वे किया जाता है इसको कंटूरिंग कहा जाता है। इसके तरीके क्या है, उसने डेफिनेशन नहीं पूछी, डेफिनेशन तो आपने पहले पढ़ ली है, वही लिख लेनी है। और कंटूरिंग के तरीकों के नाम क्या है, इसमें इनफरादी तरीका है, शुआई तरीका, बराह रास्त तरीका के अंदर ये तीन आती हैं। बराह रास्त होता है डायरेक्ट मेथड और इनडायरेक्ट। डायरेक्ट के अंदर आपका आ जाएगा इंडिविजुअल, रेडियल और स्क्वायर, यानी इनफरादी, शुआई और मुरब्बी, ठीक है। उसके बाद है प्रिंसिपल कंटूर और एगलरी, एक्सिलरी होगा। एक्सिलरी कंटूर्स में फ़र्क क्या है? नक्शा पर कंटूर लाइनों को ज़्यादा वाज़ेह करने के लिए, ये समझना है आपने, ठीक है, यानी कि ज़्यादा वाज़ेह करने के लिए हर पाँचवें या दसवें कंटूर को ज़्यादा वाज़ेह तौर पर ज़ाहिर किया जाता है। इस कंटूर को प्रिंसिपल कंटूर कहा जाता है, जबकि दो प्रिंसिपल कंटूर्स के दरमियान लगाए गए अजाफी कंटूर्स को मुआवन यानी एक्सिलरी कंटूर जो वो कहा जाता है। समझ गए ना बात को कि हर पांच कंटूर्स लाइनों के बाद या दस कंटूर लाइनों के बाद एक कंटूर लाइन जो होती है, जो डार्क कलर भी चेंज होता है उसका, वो आपकी होती है प्रिंसिपल कंटूर्स। एक प्रिंसिपल कंटूर आ गई, उसके बाद फिर इस तरह करके एक और कंटूर पांच वक्फे के बाद जो बन रही है, इन दोनों के दरमियान में मतलब बाकी जो आपकी कंटूर्स लाइन होंगी वो एक्सिलरी कंटूर लाइन है, ठीक है, मुआवन कहते हैं उनको। कंटूर के फ़ायदे क्या हैं? कंटूर नक्शे से पहली ही नज़र में इलाका के खदोखार का अंदाज़ा हो जाता है, ये इलाका मैदानी है या पहाड़ी, यानी कहाँ पर जगह आपकी नीची है, कहाँ पर स्टेट है सही मतलब की हालत में है, और कहाँ पर जो है वो आपकी पहाड़ियाँ हैं। सड़क, नहर या रेलवे लाइन के लिए बेहतरीन रास्ते का इंतखाब किया जा सकता है, ठीक है। कंटूर नक्शा पर मतलूबा ढहलवान बड़ी आसानी से लगाई जा सकती है। बाकी आपने रीड कर लेना, कोई इसे आपने चार पॉइंट लिख लेने हैं इसमें से, ठीक है। दो मकामात के आपस में नज़र ना आने वाले, ना आने या आने का पता चलाया जा सकता है, ठीक है ना, नज़र आने या ना आने का।
ये चीज़ें हो गई। लोकल कंटूर की तारीफ मतलब कि मकामी, ठीक है। तो ये कंटूर सर्वे किए जाने वाले इलाका में शुरू होता है और इसी इलाका में ख़त्म हो जाता है। दरअसल ये कंटूर बंद शक्ल का होता है जिसका कोई नुक्ता आगाज़ या इख्तिताम नहीं होता, ठीक है। इतना भी कर लें काफ़ी है। बाकी ये लिखा है कि नक्शे में कंटूर छल्ला नुमा यानी रिंग शक्ल की शक्ल में नज़र आता है, ठीक है। उसके बाद आता है प्रिंसिपल कंटूर की तारीफ क्या है, जो पहले हम पढ़ चुके हैं कि कंटूर लाइनों को वाज़ेह करने के लिए हर पाँचवीं या दसवीं कंटूर लाइन के बाद जो पाँचवीं या दसवीं लाइन जो होती है ना उसी को वाज़ेह कर दिया जाता है। कोई इजाफी नहीं कि पांच लाइनें पूरी हो जाए फिर जाके छठी लाइन हो जाएगी ना, वो तो हर चार लाइनों के बाद पाँचवीं लाइन या हर नौ लाइनों के बाद दसवीं लाइन को जो है वाज़ेह कर दिया जाता है, इसको कंटूर लाइन कहा जाता है। एक्सिलरी कंटूर है कि दो प्रिंसिपल कंटूर जो वाज़ेह की गई कंटूर लाइन उनके दरमियान में भी जो कंटूर्स हैं ना लाइनें, वो जो वाज़ेह से पहले वाली आएंगी उनको हम बोलेंगे वो एक्सिलरी कंटूर यानी मुआवन कंटूर्स हैं, ठीक है। उनकी मदद से बनती है ये। ग्रेड आपका ग्रेड कंटूर और कंटूर ग्रेडियंट की तारीफ। कंटूर नक्शा यानी तैयार करने के बाद इस पर सड़क, नहर या रेलवे लाइन की सेंटर लाइन की अलाइनमेंट की जाती है। यकसा ढलवान की लाइन लगाई जाती है। इस यकसा ढलवान को लाइन ऑफ ग्रेड यानी कंटूर या कंटूर ग्रेडियंट कहा जाता है। ये दोनों एक ही हैं, ठीक है। ग्रेड कंटूर या ग्रेडियंट कंटूर ग्रेडियंट जो है ना ये एक ही चीज़ में आएगा। मतलब क्या होता है कि आप पहले कंटूर लाइनें लगा लेते हैं, उसके बाद फिर आप अपने सड़क की निशानदेही करते हुए इसकी सेंटर लाइन की अलाइनमेंट करते हैं। तो इस तरह क्या होता है कि यकसा ढलवान आप दोनों तरफ मुहैया करते हुए एक लाइन लगाते हैं। इस यकसा ढलवानी वाली लाइन जो है ना उसको आप बोलते हैं ग्रेड कंटूर या कंटूर ग्रेडियंट। जब दो लगातार कंटूर एक दूसरे को क्रॉस करें, इसका क्या मतलब है? जब दो लगातार कंटूर एक दूसरे को क्रॉस करें तो इस सूरत में अमूदी चट्टान यानी वर्टिकल क्लिफ जाहिर होती है, ठीक है, अमूदी चट्टान जाहिर होती है। उसकी वजह ये होती है कि दो लगातार कंटूर एक दूसरे को क्रॉस करें मतलब इसके दरमियान में कोई अमूदी चट्टान है। बला वास्ता कंटूरिंग के दो तरीके हैं, एक बाय यूजिंग क्रॉस सेक्शन का यानी क्रॉस सेक्शन के तरीके से और स्क्वायर के तरीके से यानी मुरब्बी तरीका, ये दो, ठीक है। कंटूरिंग का रेडियल तरीका यानी शुआई तरीका कब अख्तियार किया जाता है? कंटूरिंग का शुआई तरीका यानी रेडियल मेथड छोटे इलाकों के लिए मौजू होता है, पहाड़ी और नीम पहाड़ी इलाकों के लिए यह बेहतर तसव्वुर किया जाता है। कंटूरिंग का क्रॉस सेक्शन का तरीका कब अख्तियार किया जाता है? ये तो बस सिर्फ आपने जानना है कि आप शुआई तरीका क्यों यूज़ करते हैं, छोटे इलाकों के लिए करते हैं, पहाड़ी और नीम पहाड़ी के लिए। और जो आपका क्रॉस सेक्शन का तरीका ये आप लंबी लाइन के लिए मुंतखब मतलब कि मनसूबाजात के लिए इस्तेमाल मुनासिब होता है, सॉरी, जैसा कि सड़क, नहर या रेलवे लाइन के लिए वो आप क्रॉस सेक्शन का तरीका यूज़ करते हैं। ये तो आपने ज़हन में रख लेनी है, ठीक है। और रेडियल लाजमी तौर पर याद रखें क्योंकि इंग्लिश में रेडियल आएगा, इंग्लिश में शुआई नहीं लिखा होता, तो रेडियल याद रखें। और इंग्लिश में, उर्दू में अगर किसी चीज़ की समझ नहीं आए तो इंग्लिश की स्टेटमेंट से समझ लिया करें।
कंटूरिंग का मुरब्बी तरीका यानी स्क्वायर जो मेथड है कंटूरिंग का, ये जो आता है स्क्वायर मेथड, कंटूरिंग का ये तरीका छोटे इलाका के लिए मुनासिब रहता है। इस तरीका में पूरे इलाके को मुरब्बा शकाल में तकसीम कर दिया जाता है, फिर हर मुरब्बा के कोनों के लेवल मालूम किए जाते हैं, ठीक है। और इन नकात को सपोर्ट और नकात के लेवल्स को सपोर्ट लेवल कहा जाता है। इतना तो पूछा नहीं है उसने, ठीक है ना। ये तरीका क्या होता है कि आप अपने कंटूर जहाँ पे आप लगा रहे होते हैं उसमें आप अपने पूरे इलाके को मुरब्बा की शक्ल में तकसीम कर देते हैं, इसी वजह से इस तरीका को मुरब्बी तरीका कहा जाता है, ठीक है। कंटूरिंग का टिकोमेट्री वाला तरीका कब अख्तियार किया जाता है? टेकोमेट्री। कंटूरिंग का टेकोमेट्री का तरीका पहाड़ी इलाके का कंटूर सर्वे करने के लिए मुनासिब है। इस तरीका में उफकी फासले लेवल टेकोमीटर की मदद से मालूम किए जाते हैं। कंटूर लाइनें लगाने के दो असूल। कंटूर लाइनें दस्ती गुलाई में यकसा मोटाई की लगाई जाती हैं, यानी एक जैसी मोटाई में हो। हर पांचवी लाइन को बाकी लाइनों की निस्बत मोटा जाहिर किया जाता है, पांचवी फिर दसवीं भी, ये पांचवी हो फिर दसवीं भी होगी ना, जाहिर है एक ही है, पाँच दस फिर पंद्रह फिर बीस, हर पाँच इन चार लाइनों के बाद पांचवी लाइन, हर चार लाइन के बाद पांचवी लाइन, ये मोटी हो जाएगी और इसको प्रिंसिपल कंटूर बोलते हैं। कंटूर्स की इंटरपोलेशन, कंटूर का नक्शा तैयार करने के लिए कंटूर लाइनें लगाने से मुराद नक्शा पर कंटूर लाइनों को जाहिर करना है, ठीक है। कंटूर लाइनें लगाने से क्या मुराद है कि नक्शे पर आपने कंटूर की लाइनें जाहिर करनी है। जैसे आपने पहले वो लगाई हैं चार लाइनें आपने मुआवन कंटूर की लगाई हैं, एक्सिलरी कंटूर की, उसके बाद पांचवी लाइन आपने प्रिंसिपल की लगाई, फिर चार उसकी, तो कंटूर लाइनों को मुख्तलिफ नकात के ये जो अमल होते हैं ना, मुख्तलिफ नकात के अमल, उसको बोलते हैं इंटरपोलेशन। कंटूर की इंटरपोलेशन के तरीके, अंदाजन तरीका हम अंदाज़ा लगाते हैं रफ, उसके बाद आ जाएगा आपका एस्टिमेशन होती है ना, हिसाबी तरीका आ जाएगा और ग्राफिकल तरीका, ये तीन तरीके हैं। एस्टिमेशन से इंटरपोलेशन से के तरीके की तारीफ करनी है। अब एस्टिमेशन यानी अगर हम अंदाज़ा लगा रहे हैं तो ये तरीका छोटे रकबाजात के लिए इस्तेमाल होता है जहाँ बहुत ज़्यादा दुरुस्तगी की ज़रूरत ना हो। इस तरीका में स्पॉट लेवल्स के दरमियान मुख्तलिफ लेवल की कंटूर लाइनें जो है वो अंदाज़न गुजारी जाती हैं, ठीक है। कंटूर वाले नक्शा से झील में मौजूद पानी का हुजम कैसे मालूम किया जाता है? कंटूर वाले नक्शा की मदद से किसी टीला में मौजूद, टीला होता है एक पहाड़ी की चोटी जैसे कोई, में मौजूद मट्टी की मिकदार या किसी झील या तालाब में मौजूद पानी की मिकदार बड़ी आसानी से मालूम की जा सकती है। हम कंटूर से कैसे करते हैं बड़ी आसानी से, और उसका तरीका क्या है। इस मकसद के लिए कंटूर वाले नक्शा से हर एक कंटूर लाइन के अंदर मौजूद रकबा प्लेनीमीटर की मदद से मालूम किया जाता है, ठीक है। कंटूर इंटरवल भी नक्शा पर लिखा जाता है और होता है। कंटूर के औसत रकबा और कंटूर इंटरवल को ज़रब देकर मदद से हुजम मालूम कर लिया जाता है। ये कंटूर लाइंस हैं, एक दो तीन चार के बाद पांचवी लाइन जो होगी वो आपकी प्रिंसिपल कंटूर, फिर इस तरह फिर एक दो तीन चार ऐसे करके ये कंटूर लाइन, तो ये बिल्कुल दरमियान में एक लाइन गुजर रही है, ये आपकी अलाइनमेंट होती है। अगर रोड की हम बना रहे हैं तो रोड की ये अलाइनमेंट लाइन कहलाएगी, ठीक है। बेसिकली ये तो एक रिटेनिंग वॉल है, ठीक है, और ये आपका कोई वॉल्यूम है, ठीक है। तो इसको मैं एक मिसाल के तौर पर कंटूर ले रहा हूँ, ये उसमें आपने काउंट नहीं करना कि रोड के वाले से, क्योंकि ये कोई यहाँ पर देखिए रिटेनिंग वाला है, इसका मतलब यहाँ पे कोई चीज़ रिटेन की गई है, वो आपकी अर्थ सॉइल हो सकती है, देखिए लिखा भी हुआ है रिटेन्ड अर्थ है, मट्टी है ये, ठीक है। और रिज लाइंस, ये रिज लाइन है इसकी जो सेंटर से गुजरती है।
ठीक है, तो कंप्यूटेशन ऑफ वॉल्यूम, ठीक है। तो ये हम जो है डिस्कस कर रहे थे चैप्टर नंबर फाइव कंटूरिंग। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये समझ आ गया होगा। अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और बेल आइकन पर क्लिक भी कर लें ताकि आपको नई वीडियोस, नई अपडेट्स जो हैं वो हर वक्त और आसानी मिलती रहें। आपके साथ फिर मुलाकात होगी एक नई वीडियो में एक नए लेक्चर के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।